Phone aaya कि nigahon mein chamak जाग उठी। बताइए, जमाना कैसे बदल जाता है। आजकल लोग हर छह महीना पे फोन चेंज करते हैं। मानो उस फोन की स्मार्टनेस सिर्फ छह महीने में ही एक्सपायर हो जाती है। जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, उनके परिवार में तो हर एक वार्तालाप के योग्य सदस्य के पास एक स्मार्टफोन रहता ही है। चलिए आज आपको उस जमाने में ले चलते हैं जब पूरे कॉलोनी में किसी एक घर में ही फोन हुआ करता था। काले रंग का गोल डायल, सिर्फ एक ही रिंगटोन, ट्रिंग ट्रिंग, कोई एसएमएस या एमएमएस का लफड़ा नहीं। कैमरा और फोन दो अलग अलग वस्तुएं हुआ करती थी। फोन जनरली ड्राइंग रूम में रखा रहता और कैमरा बच्चों से बचाकर अलमारी में। कॉलोनी का कॉन्टैक्ट नंबर। एक समय था जब फोन जैसी सुविधाजनक वस्तु को भी सरकार एक लग्जरी के तौर पे देखती थी। फोन के लिए नंबर लगता था और काफी सालों के बाद लोगों के घर में दूरभाष देवता अवतरित होते थे। चूंकि ये जमाना काफी तंगी का था, जिन लोगों के घर फोन लग जाता उनका रुतबा बढ़ जाता। कॉलोनी वाले आपका फोन नंबर अपने रिश्तेदारों में बंटवा देते। हमारे घर में भी काफी किराएदार लोग भी थे। पहले कॉल में एक रिक्वेस्ट डाली जाती। हाँ हेलो, हाँ कंकड़बाग से बोल रहे हैं ना? हाँ थोड़ा बंटी की मम्मी को बुला दीजिएगा, हम दस मिनट बाद फिर फोन करेंगे। बंटी की मम्मी को फौरन खबर की जाती। पता चला कि वो आटा सान रही थी और वैसे ही दौड़े दौड़े आ गई। फोन का इंतजार करते हुए थोड़ी गप्पे भी हो गई हमारे घर की लेडीज के साथ। अब बंटी की मम्मी तो उस जमाने की थी जब लोग ट्रंक कॉल करते थे। फोन पर चिल्ला चिल्ला कर बात करना पड़ता था। अगर कुछ सीक्रेट बात करना है तो भाई चिट्ठी लिखिए, फोन पर तो पूरा दुनिया सुन लेगा। बंटी की मम्मी का वो आदत गया नहीं था और भी कई महानुभावों की तरह। जितनी देर वो फुल वॉल्यूम पे फोन पे चिल्लाती रहती, हम लोग उतना देर बुक क्रिकेट खेल के टाइम काट लेते। फर्स्ट अप्रैल को तो हर बार हमने उनको बेवकूफ बनाया था। बेचारी फोन रिसीव करने आई नीचे तो अप्रैल फूल। एसटीडी बूथ। नब्बे के दशक में लगभग हर दस मकान पर एक एसटीडी बूथ तो खुल ही गया था। ज्यादातर ये वही लोग थे जिनके माँ बाप को यह समझ में आ, आ गया आ गया था कि इनके पढ़ाई लिखाई में पैसा बर्बाद करने का कोई फायदा नहीं। उन दिनों बहुत कम ही लोग ऐसे थे जिनके घर में फोन था। फ्लॉप शो का एक बहुत ही मजेदार एपिसोड भी है फोन विभाग पर, जसपाल भट्टी अमर रहे। और जिनके घर फोन था उनमें से भी बहुत ऐसे कम लोग थे जिन्होंने अपना एसटीडी अनलॉक करवाया हुआ था। एक तो उसको अनलॉक करवाना भी कोई आसान काम नहीं था, बहुत जगह चढ़ावा चढ़ाना पड़ता।
खैर, रात के नौ बजते ही इन एसटीडी बूथों पर लाइन लग जाती थी, क्योंकि रेट हाफ़ हो जाते थे। ज़्यादातर बूथ में कोई केबिन तो होता नहीं था तो आपकी बात सभी मज़े लेकर सुनते थे और वही चीज़ आप पर भी लागू होती थी। कुछ लोग सामने लगे इलेक्ट्रॉनिक मीटर को भी देखते रहते। वाह, सौ रुपया ठका दे है, गजब। अभी उस समय सौ के नोट की थोड़ी बहुत औकात हुआ करती थी। वैसे बिहार में वो समय थोड़ा वन्य जीवन के लिए ज़्यादा अनुकूल था। उस समय अगर आप किसी एसटीडी बूथ पर ज़्यादा पैसा झाड़ के निकले तो रात के समय तो उस शायद उसी बूथ से फिर आपकी फिरौती के डिमांड का भी फोन आ सकता था। केबीसी क्रेज। और कोई करोड़पति बना हो चाहे नहीं, अमिताभ बच्चन तो ज़रूर बन गए इस लेजेंडरी कार्यक्रम को होस्ट करने के बाद। इस कार्यक्रम ने बहुत लोगों के घर का एसटीडी अनलॉक करवा दिया था, क्योंकि इसमें भाग लेने के लिए आपको फ़ोन करके रजिस्टर करना पड़ता, फिर सवालों के जवाब भी देने होते। इसलिए बहुत लोगों के घर में डायल वाले फ़ोन भी अपग्रेड होकर बटन वाले बन गए थे, ताकि सही ऑप्शन वाला बटन आप टीप सकें। मेरे एक मित्र के चाचा जी तो कैजुअल लीव लेकर दिन भर घर में बैठकर ट्राई मारते रहते जिस दिन भी लाइंस ओपन होती। किस्मत वालों का ही टाका भिड़ता था। फिर जब स्टार प्लस वालों को लगा कि उन्होंने बहुत सारे एडल्ट्स को अपने इशारों पर नचा लिया तो शुरू हुआ जूनियर केबीसी। हमारे एक चचेरे भाई की उम्र और नॉलेज दोनों इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने लायक थी। दिन में जब बहुत बार कोशिश करने पर सभी लाइनें व्यस्त हैं, कृपया कुछ देर बाद डायल करें वाला मंत्र सुनने को मिला तो रात में दो बजे उठकर कोशिश की गई। इस बार लग गया। भागकर लड़के को गहरी नींद से उठाया गया। सवाल था, इनमें से कौन रावण का भाई था? ऑप्शन में सी कुंभकर्ण था। औंघियायल बच्चे ने पता नहीं नींद में कौन सा बटन दबाया। स्टार प्लस ने वापस लेकिन कॉल नहीं किया। ब्लैंक कॉल्स। आजकल तो तुरंत पता चल जाता है किस नंबर से कौन फ़ोन कर रहा है। एक समय था जब यह सुविधा उन पुराने फिक्स लाइन वाले फोन्स में मौजूद नहीं थी। इस बात का फ़ायदा कुछ असामाजिक तत्व बखूबी उठाते थे। वैसे असामाजिक तत्व कहना थोड़ी नाइंसाफी होगी, क्योंकि इनमें ज़्यादातर बेचारे फोसला यानी frustrated one sided lovers association के मेंबर थे, जो सिर्फ़ अपने सपनों की रानी की मधुर आवाज़ सुनना चाहते थे। मगर जब उस सपनों की रानी के बजाय घर का कोई और सदस्य फ़ोन उठा लेता तो उनकी घिघी बन जाती थी। हमारे घर भी कभी कभी ब्लैंक कॉल्स आते थे। एक बार मैंने आजिज होकर उस व्यक्ति से बहुत ही लॉजिकल बात की। ऐसा है भाई कि तुम कुछ बोल तो रहे नहीं हो तो सुनो, अगर तुम कोई लड़के हो तो भैया ऐसा है कि इस घर में कोई भी उस उम्र की लड़की नहीं है जिसके लिए ब्लैंक कॉल्स किया जाए। सिर्फ़ शादीशुदा एवं बाल बच्चेदार लेडीज़ लोग हैं। और तुम अगर कोई लड़की हो तो ऐसा है कि मैं अभी अभी उन्नीस साल का हुआ हूँ, इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ता हूँ, देखने में बुरा तो नहीं हूँ, कहो तो मिलते हैं, मगर ये ब्लैंक कॉल्स का लफड़ा खत्म करो।
यकीन मानिए, इस घटना के बाद हमारे घर में कभी ब्लैंक कॉल्स नहीं आए। उन पुराने फोनों का अपना ही मज़ा था। सोचिए, अगर वो फ़ोन नहीं होते तो हेरा फेरी में बाबू भैया के स्टार गैराज पर कबीरा का फ़ोन कैसे आता? बाजीगर में जॉनी लीवर व बेजोड़ कॉमेडी पीस कैसे कर पाते? समय के साथ चीज़ें एडवांस होती हैं, तभी तो आज आप इस पुराने वाले फ़ोन के बारे में बनाए गए इस पॉडकास्ट को अपने स्मार्टफ़ोन पे ही देख रहे होंगे, है कि नहीं? चलिए आशा करता हूँ ये पॉडकास्ट, ये वीडियो छोटा सा आपको पसंद आया हो और इसने आपकी भी वो पुराना जो ट्रिंग ट्रिंग वाला फ़ोन था उसकी यादें ताज़ा कर दी हों। फिर मिलते हैं जल्दी ही एक नए पोस्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।